हाय गाइस गाइस आज की स्टोरी का नाम है Riswatkhor हमेशा के लिए बिक जाता है। आज की इस स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले आप सब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और स्टोरी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है Riswatkhor हमेशा के लिए बिक जाता है। एक किले का सेनापति अपने सैनिकों का नेतृत्व कर रहा था। उसके सैनिकों ने एक किले की घेराबंदी कर ली थी। वे सब चौबीसों घंटे किले की निगरानी कर रहे थे। किले से आंख बचाकर कोई भी नहीं जा भाग सकता था। किले के सेनापति ने अपने निकट सहयोगियों से कहा, हमारे सैनिकों को भोजन और पानी की बहुत ज़रूरत है। उनके पास थोड़ा, बहुत थोड़ा भोजन और जल की व्यवस्था है जो पर्याप्त अपर्याप्त है। हम शीघ्र ही दुश्मन के हाथों मारे जाएंगे। घेराबंदी जारी रही। एक महीना बीत जाने के बाद भी उनके, उसके सैनिकों के मन में तनिक भी घबराहट नहीं थी। सेनापति को अपनी जीत पर पूरा भरोसा था। उसी रात सेनापति पास के शहर में गया। घुड़सवारी करता हुआ वह नगर के परिसर में स्थित एक घर पर पहुंचा। उसने उस घर का दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? सेनापति ने बाहर से ही अपना परिचय दिया। दरवाज़ा खुलने पर मेज़बान ने बिना किसी उत्साह का प्रदर्शन किए सेनापति को अंदर आने के लिए कहा। सेनापति ने झट से उसे टोका कि वह उसके आने से खुश नहीं लग रहा है। तब मेज़बान ने दबे हुए स्वर में जवाब दिया, आप इसकी वजह भली भांति जानते हैं। एक समय में मैं किले के अधिकार अधिकारी हुआ करता था। अब मैं सेवा निवृत्त हो चुका हूँ और किले से दूर यहाँ आकर बस चुका हूँ। अगर सैनिकों को यह पता चल गया कि मैं आपसे मिला हुआ हूँ तो वे लोग मेरा कत्ल कर देंगे। तब सेनापति ने कहा, ठीक है, मैं ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ नहीं ठहरूंगा। जब तुम किले में कार्यरत थे तब मैंने आर्थिक रूप से कई बार तुम्हारी सहायता की थी। क्या मैंने कभी भी बदले में तुमसे कुछ मांगा? अब तुमसे कुछ मांगने का वक्त आ गया है। मुझे ये बताओ कि क्या किले की ओर जाने के लिए कोई गुप्त रास्ता है? मेज़बान इस बात का जवाब देने में हिचकिचाने लगा।
इस पर सेनापति ने जोर देकर कहा, जल्दी से मुझे बताओ, नहीं तो मैं तुम्हारे अधिकारी के समक्ष गवाह पेश करके यह साबित कर दूंगा कि तुमने मुझसे रिश्वत ली है। यह तुम्हारे जीवन का अंत ही होगा। मेज़बान ने ना चाहते हुए भी सेनापति को गुप्त रास्ते की जानकारी दे दी। तत्पश्चात सेनापति वहां से घोड़े पे घोड़े में सवार होकर रवाना हो गया। वह मन ही मन विचार करने लगा कि रिश्वतखोर हमेशा के लिए ही के लिए बिक जाता है। अगले दिन शाम होते ही सेनापति अपने सैनिकों के साथ उस सुरंग तक पहुंच गया जिसका पता उसे किले के पूर्व अधिकारी से मिला था। उसने अपने सैनिकों को चुपके से आक्रमण करने का आदेश दिया। किले के अंदर उपस्थित सभी सैनिक आश्चर्यचकित रह गए। अगले ही पल सारे सैनिक किले के अंदर घुस गए और किले पर अपना कब्जा जमा लिया। इस प्रकार एक रिश्वतखोर के कारण किला हाथ से जाता रहा। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि जिसके मुंह खून खून लग जाए, लग गया हो, वह उसका स्वाद बार बार चखने का आदी हो जाता है। जो आदमी पैसों की खातिर खुद को बेच देता है, वह सदा के लिए दूसरों का गुलाम बनकर रह जाता है। तो गाइज़, आपको Riswatkhor की स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अब हम आपको दूसरी स्टोरी सुनाने जा रहे हैं जिसका नाम है neem-hakim khatre jaanmotivational stories। रविवार का एक सुहावना दिन था। नौ वर्षीय बालक रोहित ने दोपहर के भोजन के बाद घर के कामकाज में अपनी माँ का हाथ बटाया। यह देखकर रोहित की माँ ने रोहित की पीठ थपथपाई और खुश होकर दीर्घ आयु होने का आशीर्वाद दिया और कहा, बड़े होकर तुम भी अपने पिताजी की तरह घर के छोटे मोटे कार्यों में अपना सहयोग दे सकते हो। काश तुम्हारे पिताजी यहाँ होते, परंतु वे तो अधिकतर बाहर ही बाहर की ही यात्रा पर रहते हैं। बाथरूम का नल टपक रहा है। नल मिस्त्री कई बार नल मिस्त्री को कई बार कहा, पर ऐसे छोटे मोटे कार्यों के लिए घर पर नहीं आता। इस पर रोहित ने तुरंत कहा, यह कार्य मैं कर सकता हूँ मम्मी। उसकी माँ ने ना में उत्तर दिया और सोने के लिए अपने रूम में चली गई। रोहित ने अपने आप से कहा, नल की मरम्मत करना तो एक आसान सा कार्य होना चाहिए। मैंने अपने पिताजी को इसकी मरम्मत करते हुए कई बार देखा है। वह मरम्मत की प्रक्रिया को याद करने लगा। रिंच को उठाया, उसे नल की चूड़ी पर कस लो और नल को खोल लो, फिर शावर को बदल लो और फिर नल को वापस कसकर उसी जगह पर फिट कर दो। उसे ये काम बहुत आसान लग रहा था। फिर वह दबे पाँव पीछे के बरामदे में रखे सेल्फ तक गया और उसमें रखे टूल बॉक्स को लेकर बाथरूम की ओर दौड़ पड़ा। नल से पानी टपक रहा था। रोहित ने झट से रिंच निकाला, उसे उसने नल में फिट किया और अपनी पूरी ताकत से उसे घुमाने की कोशिश की, लेकिन वह सफल ना हो सका। फिर वह सोचने लगा कि इस स्थिति में उसके पिताजी क्या करते। तब उसे याद आया कि उसके पिताजी ऐसी स्थिति में रिंच के दूसरे छोर पर एक भारी ईंट की चोट मारते। रोहित ने भी ऐसा ही किया। दुर्भाग्यवश ऐसा करने से ईंट के, ईंट से उसके अंगूठे पर चोट लग गई। वह दर्द से कर, कराहने लगा। उसने अपने आप को संभाला और सोचने लगा कि यह कार्य तो मुझे करना ही है ताकि मेरी माँ खुश हो जाए। उसने फिर से रिंच पर चोट मारी। इस बार वह सफल रहा। नल खुल गया और पानी बाहर निकलना निकल कर बहने लगा। रोहित पूरा गीला हो गया, पर उसने इसकी परवाह नहीं की। लेकिन रोहित को तब जोर का झटका लगा जब बहते पानी में पानी के वेग वेग से नल की टूटी पहले हवा में उछल कर सामने की दीवार पर टकराई और फिर लौट कर उसकी नाक में जोर से जाकर लगी, जिससे उसकी नाक पर चोट लग गई। इस दौरान टूटी ज़मीन पर गिर गई तथा पानी के साथ बहकर नाली में चली गई। रोहित इधर उधर नज़र घुमाकर टोटी को ढूँढने लगा। इस बीच पानी का स्तर बढ़ने लगा। उसने जोर लगाकर नाली का ढक्कन खोलने की प्रयास की, लेकिन वो ऐसा ना कर सका। पूरे बाथरूम में पानी भर चुका था। शीघ्र ही उसके पैर घुटनों से नीचे तक पानी में डूब चुके थे। अब वह सोच ही नहीं पा रहा था कि क्या करे, क्या ना करे, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। फिर उसके दिमाग में एक तरकीब आई। वह नाली का मुंह खोलने के लिए पेचकस के प्रयोग के बारे में सोचने लगा। ठीक इसी समय उसकी माँ दौड़ती हुई आई और उसे जोर से डांट कर पूछा कि वो ये क्या कर बैठा। उसकी माँ ने रोहित को कस कर पकड़ा और घसीट कर बाहर की ओर ले गई और कहा, तुम्हें इस काम के बारे में क्या जानकारी है? रोहित ने रुआसे स्वर में कहा, लेकिन माँ, मैंने पिताजी को कई बार ऐसा करते हुए देखा है। उसकी माँ ने कहा, तो क्या हुआ, तुम्हारा ज्ञान तो अधूरा है। रोहित की माँ ने सबसे पहले मेन वाल्व को बंद किया, फिर किसी तरह से पानी की निकास में हो रही रुकावट को दूर किया। इस तरह सारा पानी नाली में बह गया। रोहित की माँ ने उसे डांटते हुए कहा, देखो, तुमने क्या उल्टा पुल्टा कर दिया। फिर वह उसकी चोटिल नाक तथा अंगूठे को देखकर क्रोधित हो गई तथा उसे डांटते हुए कहा कि उसकी वजह से बाथरूम एक तालाब में तब्दील हो गया था और फिर उसको कमरे में ले गई तथा उसके चोटग्रस्त, जिस पर चोट लगी थी उस शरीर पर मलहम पट्टी की और साथ ही एक बात को हमेशा याद रखने की हिदायत दी कि किसी चीज़ का काम कम ज्ञान होना खतरनाक साबित हो सकता है। इस बात का सदैव याद रख इस बात को सदैव याद रखना। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए किसी कार्य विशेष की अच्छी जानकारी होना अत्यंत आवश्यक है। अज्ञानता की वजह से व्यक्ति हमेशा खुद को और दूसरों को हानि पहुंचाता है। इसीलिए तो कहा गया है कि neem-hakim khatre jaan। तो गाइस, आपको दोनों स्टोरीज़ कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और स्टोरी अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।